मेरे प्रिय आत्मन, सहज योग में आज गुरु रविदास साहब का एक पद लेने जा रहे हैं। रविदास साहब का जन्म 1414 ईस्वी में हुआ और 1540 ईस्वी तक काशी की धरती पर रविदास साहब अलख जगाते रहे। कहते हैं रविदास साहब, गुरु सब रहस्य अगम ही जाने। सब लोग परमात्मा का खोज तो करते हैं, लेकिन ये नहीं जानते कि परमात्मा की खोज कहाँ से करनी है। उसी बात को उजागर कर रहे हैं रविदास साहब कि गुरु सब रहस्य अगम ही जाने। अगर प्रभु को खोजना है, प्रभु की खोज करनी है, प्रभु को प्राप्त करना है, तो उसके पास जाओ जो प्रभु के रहस्य को जानता है। और प्रभु के रहस्य को कौन जानता है? ये सदगुरु जानता है। इसलिए अगर तुम भी चाहते हो कि तुम प्रभु से नाता जोड़ो, प्रभु को प्राप्त करो, तो निश्चित रूप से हमें बात वहाँ से शुरू करनी होगी जहाँ प्रभु का भेदिया रहता है। और सदगुरु ही प्रभु का भेदिया है, प्रभु के नाम का भेदी है। इस बात को पलटू साहब बड़े प्यारे अंदाज में कहते हैं, तीर्थ में बहुत हम खोजा। परमात्मा को कहाँ कहाँ खोजा है लोगों ने, उसी बात को पलटू साहब कह रहे हैं कि हमने भी वहाँ वहाँ खोजा। कहाँ खोजा? तीर्थ में बहुत हम खोजा, वहाँ तो ना ही कछु पाया। तीर्थों में तो हमें कुछ मिला नहीं। और मूरत को पूज पछताने, फिर बहुत दिन तक हम मूर्तियों को पूजते रहे, लेकिन अंत में बस पछतावा ही हाथ लगा, क्योंकि मूर्ति में भी मुझे परमात्मा मिला नहीं। और नज़र में ना ही कछु आया, मुझे मूर्ति में भी परमात्मा नज़र नहीं आया। मुए हम व्रत के करते, तो बहुत दिनों तक हमने व्रत किया, उपवास किया, और वेद को सुना चितलाई। फिर किसी ने बताया कि वेद सुनने से, वेद पढ़ने से परमात्मा का ज्ञान होता है, तो कहते हैं कि वेद भी हमने पढ़ा सुना, और कोई ना भेद बतलावे, सबे सत्संग गुहराई। बहुत संतों के पास गया, लेकिन कहते हैं किसी ने भेद नहीं बताया, परमात्मा का अनुभव ज्ञान किसी ने नहीं दिया। बस सब लोग सत्संग कहते रहे कि परमात्मा से प्रेम करो, परमात्मा से भक्ति करो, बस सत्संग की बातें, कैसे अच्छा मनुष्य बनो, कैसे सच बोलो, झूठ नहीं बोलो, बस यही सब सत्संग की बातें लोग कहते रहे। किसी ने मुझे परमात्मा का राज नहीं बताया। परे जब संत के द्वारे संत ने आप सब किन्हा। कहते लेकिन एक बार ऐसे ही जब संत के दरवाजे पर चले गए, जब संत से नाता अपना जोड़ा, तो फिर तो संत ने सब कुछ अपने आप कर लिया। दास पलटू जब ही पाया गुरु के चरण चित लाया। जब गुरु मिला हमको और गुरु के चरणों में हमने प्रीत की, तब जाकर के परमात्मा के रहस्य का मुझे पता चला। कहते हैं रविदास साहब, ढूंढे कोई शट शास्त्र नमः। कुछ लोग शट दर्शन में खोजते हैं, अक्सर लोग जो परमात्मा को खोजते हैं वे विद्वत्ता का शिकार हो जाते हैं। वेद पढ़ते हैं, दर्शन शास्त्र पढ़ते हैं, उपनिषद पढ़ते हैं। जैसे छह शास्त्र कह रहे हैं, सांख्य है, योग है, वैशेषिक है, न्याय है, मीमांसा है, वेदांत है। ये छह दर्शन, और अधिकतर लोग इन छह दर्शनों में जाकर के फंस जाते हैं। इसके लिए बिहार के दरिया साहब कहते हैं, साधो सतगुरु महिमा वेद बखाना। सतगुरु की क्या महिमा है, ये वेदों ने भी इसका बखान किया है। षट दर्शन और जंगम जोगी भेख विविध है बाना। ऐसे तो छह शास्त्र हैं, दर्शन शास्त्र हैं, और कुछ परिव्राजक जोगी हैं, और कुछ भेख, नाना प्रकार के भेख में साधु संत विचरण करते हैं, लेकिन ढूंढत फिरे मरम नहीं जाने। और ऐसे ही लोग कहीं वेद में खोजते हैं, कहीं साधुओं के पास जाकर के खोजते हैं, लेकिन ढूंढत फिरे मरम नहीं जाने, पारख बिना भुलाना। लेकिन परमात्मा की पहचान क्या है, कैसे पता चले तुम्हें परमात्मा मिल गया है? लेकिन जब तक पारखी के पास नहीं जाओगे, जो भेद जानता है परमात्मा का, तब तक तुम्हारे हाथ में कुछ भी लगता नहीं। कहते हैं रविदास साहब, किधू कोई वेद बखाने, ढूंढे कोई शट शास्त्रन, और किधों कोई वेद बखाने। और कहीं पर लोग बैठे हुए वेद की व्याख्या कर रहे हैं, ब्रह्म सूत्र पढ़ा रहे हैं, लेकिन नहीं, इन सबसे परमात्मा नहीं मिलता। जिसके लिए स्वामी जी महाराज कहते हैं, पंडित पढ़ पढ़ वेद बखाने। पंडित और विद्वान क्या करते हैं? वेद की व्याख्या कर रहे हैं। विद्या बल सब जाई, इससे तुम्हारी शक्ति भी धीरे धीरे क्षीण होती चली जाती है, उम्र ढलती चली जाती है, और विद्या बल सब जाई, और तुम्हारी जो विद्या है, बुद्धिमत्ता है, वह सब भी धीरे धीरे चली जाती है। और बुद्धि चतुरता काम ना आवे, याद रखना, बुद्धि पर्यंत माया है, संसार है, जान ले जो वो भव सिंधु के पार है। जहां तक बुद्धि है वहां तक माया है। बुद्धि से ब्रह्म को नहीं जाना जा सकता। बुद्धि चतुरता काम ना है, कोई होशियारी, कोई बुद्धि परमात्मा को जानने में काम नहीं आती। ग्रंथ पढ़ोगे, किताब पढ़ोगे, ये तो बुद्धि की बात है, परमात्मा बुद्धि के पार है, वो तो अनुभव की बात है। आलिम रहे पछताई, इसलिए जो आलिम है, पंडित है, विद्वान है, अंत में सिर धुन धुन करके वे भी पछताते हैं, क्योंकि उनके हाथों में कुछ आता नहीं। कहते हैं रविदास साहब, सांस उसांस चढ़ावे बहुविधि। बहुत लोग प्राणायाम करते हैं, नाना प्रकार के प्राणायाम करते हैं, प्राणायाम से जरूर स्वस्थ हो जाओगे, लेकिन इससे परमात्मा को पाने का कोई संबंध नहीं है। और बैठ ही शून्य समाधि, बहुत से लोग शून्य में जा कर के वहाँ ध्यान लगाते हैं, शून्य में जा कर के समाधि करते हैं। नहीं, शून्य में समाधि लगा लो, इससे परमात्मा को पाने का कोई संबंध नहीं है। जिसके लिए पलटू साहब कहते हैं, एक भक्ति मैं जानो और झूठ सब बात। क्या चीज़ से परमात्मा मिलता है? भक्ति से मिलता है, प्रेम से मिलता है।
एक भक्ति में जानो और झूठ सब बात, परमात्मा को जानो सदगुरु के द्वारा और उसके प्रेम में पड़ो। ये केवल एकमात्र यही मार्ग है जो तुम परमात्मा तक ले जा सकता है, परम पद तक ले जा सकता है। और झूठ सब बात करे हठ योग अनाड़ी। कुछ लोग हठ योग करते हैं, आसन, प्राणायाम, ये स्वास्थ्य के लिए बहुत सुंदर है। लेकिन अगर केवल इसी पर रुक जाओगे, यहाँ तक कि महर्षि पतंजलि भी कहते हैं कि आसन और प्राणायाम केवल एक सोपान है, जाना समाधि तक है, जाना सुविरन तक है, जाना ईश्वर प्रणिधान तक है। और ब्रह्म दोष ओ ले काया को राखे जारी, और जो अपनी काया को कष्ट देते हैं, वास्तव में वो ब्रह्म दोष के भागी बन जाते हैं, क्योंकि ये ब्रह्म हमारे भीतर वास करता है और काया को सताते हो तो प्रकारांतर से तुम ब्रह्म को सताते हो। कहते हैं रविदास साहब, फाट्यो कान भभूत तन लाई। बहुत से कनफट्टा योगी होते हैं, कान को फाड़ लेकर के बहुत तरह की मुद्रा धारण कर लेते हैं। कुछ लोग पूरे शरीर में भभूत लगाए रहते हैं। चलो ये सब ठीक है पवित्रता के लिए, संयम के लिए, लेकिन परमात्मा को पाने का इनसे संबंध नहीं है। अनेक भरमत वैरागी, और संसार छोड़ करके बहुत लोग वैरागी बन जाते हैं, जंगल में विचरण करते हैं, लेकिन इससे भी परमात्मा नहीं मिलता। जिसके लिए बिहार के दरिया साहब कहते हैं, का भव माथ मुड़ाए चिकने। कुछ लोग भाव मुड़ा देते हैं, कुछ माथा मुड़ा देते हैं। कहते हैं कि इसको मुड़ाने से भी परमात्मा का पाने का कोई संबंध नहीं। का भाव माथ मुड़ाए चिकने, का चिकुर सिर राखे। बहुत लोग टिकिया अपना जो चोटी बहुत लंबी लंबी रखते हैं, इससे भी परमात्मा को पाने का कोई संबंध नहीं है। का मणि मुद्रा कान फराए, बहुत लोग कान फड़ा लेते हैं, उसमें मणि और मुद्रा धारण करते हैं। का मौनी मुदी आंखें, कुछ लोग मौन व्रत साध लेते हैं, मौनी बाबा हो जाते हैं। कुछ लोग आंखें बंद कर लेते हैं। नहीं, इससे भी परमात्मा को पाने का कोई संबंध नहीं है। कहते हैं रविदास साहब, तीर्थ व्रत करई बहु तेरे। और बहुत सारे लोग तीर्थ व्रत करते हैं, गंगा स्नान करते हैं, व्रत करते हैं, उपवास करते हैं, इससे भी परमात्मा को पाने का कोई संबंध नहीं है। जिसके लिए संत दादू कहते हैं, दादू सच बिन साईं ना मिले। जब तक उस सत्य तत्व को, सतनाम तत्व को जब तक तुम नहीं जानते, तब तक वो साईं, तब तक गोविंद नहीं मिलता। आप भावे भेख बनाई, नाना प्रकार के भेख धारण कर लो, जटाजूट बढ़ा लो या गैरिक वस्त्र धारण कर लो, लेकिन जब तक उस सत्य नाम को नहीं जानते तब तक वो गोविंद प्राप्त नहीं होता। भावे करवत उरद मुख, अगर तुमको इच्छा हो तो तुम करवत से, आरा से, कुछ लोग जाते थे, पुराने ज़माने की बात है कि अपना आरा से काशी में जा कर के गर्दन करवाते थे कि स्वर्ग मिल जाएगा। कुछ लोग उड़द मुख, कुछ उल्टा होकर के शीर्षासन कर करके अपना खड़े हुए हैं कि इससे परमात्मा मिल जाएगा। नहीं, भावे तीर्थ जाई, या जाकर के तीर्थ जाओ, इससे भी परमात्मा नहीं मिलता।
कहते हैं रविदास साहब, कथा बस्त बहु साने। बहुत लोग कथा कहते हैं, कथा पुराण में उलझे हुए हैं, बहुत से लोग गिरुआ वस्त्र और नाना प्रकार के वस्त्र धारण करते रहते हैं, बड़े शान से उसको पहनते हैं। नहीं, वस्त्रों से और कथा पुराण से भी परमात्मा नहीं मिलता। जिसके लिए कबीर साहब कहते हैं, मथवा मुड़ा जोगी कपड़ा रंगौले। बहुत से योगी हैं जो अपना माथा मुड़ा लेते हैं, कपड़ा रंगा लेते हैं और गीता बाँच के हो गई ले लबरा। बहुत से लोग गीता पर व्याख्यान देना शुरू कर देते हैं, मगर उससे भी परमात्मा नहीं मिलता। कहाँ ही कबीर SunoBhaiSadho, जम दरवाजवा बांधल जैबे पकड़ा। लेकिन अंत में यम आएगा और तुमको पकड़ करके ले जाएगा। परमात्मा तो मिला नहीं, उल्टे यम के हाथों में यहाँ से तुम मुश्क बांध करके ले जाए जाते हो। कहते हैं रविदास साहब, कह रविदास मिले गुरु पूरो। अब भेद की बात कह रहे हैं। कहते हैं कि परमात्मा को मिल पाने का एक ही उपाय है कि पूरा गुरु से नाता जोड़ो, पूरा गुरु को पालो, परमात्मा मिल जाता है। गुरु के पीछे गोविंद खड़ा, बाकी सब धर्म कर्म पचड़ा। जिसके लिए बखना साहब दादू साहब के शिष्य हैं, वो कहते हैं, जा जन को गुरु पूरा मिलिया, अलख अभेव बताया। जिसको पूरा गुरु मिल जाता है, जिस संत को, जिस साधु को, जिस दास को अलख अभेव बतावा, वह जो अलख पुरुष है, वो अभेद अद्वैत पुरुष जो है, परमात्मा है, उसका भेद पूरा गुरु बतलाता है। तो गुरु दादू तय बखना तिरिया बहुरिन संकट आया। कहते हैं बखना साहब, मेरे गुरु दादू साहब ने वह राज की बताई, बात बताई, प्रभु की बात बताई, और फिर मैं भव सागर को पार हो गया और अब फिर से अब ये योनि में मुझे आने की ज़रूरत नहीं है। कहते रविदास साहब, कह रविदास मिले गुरु पूरो, आजिह अंतर हरि मिलाने। गुरु क्या करता है, बस भीतर ले जा करके तुम्हें गोविंद से साक्षात्कार करा देता है। और जब भी गोविंद का साक्षात्कार होगा, घटाकाश में भीतर जा करके होगा। हाँ, जब भीतर हो जाए तो बाहर भी प्रभु का दीदार होता है, लेकिन पहले तो भीतर ही होता है। जिसके लिए दुल्हन दास कहते हैं, जोगी चेत नगर में रहो रही। ये जो काया का नगर है, इसमें जरा साक्षी बन करके जागे हुए जीवन को जियो। अंतर लाओ नाम ही की धुन, अंतर जो अनाहत नाद की ध्वनि हो रही है उसमें अपना चित ले जाओ और करम भरम सब धोरे, फिर कर्ता भाव को विदा कर दो। सूरत साधि गहो सतमार्ग भेद न प्रकट कहो रे। और इस तरह वो जो अनाहत नाद हो रहा है उसकी सूरति में जियो और फिर प्रकट किसी से कहने की ज़रूरत नहीं है, बस नाम की प्रीत में, गोविंद की प्रीत में जीते रहो। तुम भी किसी कामिल मुर्शिद से जुड़ो, उसे नाम का भेद जानो और नाम के सुमिरन में जियो, यही सहयोग है। हरिओम तत्सत।
Knowledge.